Welcome back दोस्तों, स्वागत है आपका Irshad Ali motivation and education channel के ऊपर। आ, वैसे तो हम बहुत दिनों के बाद मिल रहे हैं, बट बट आप लोगों से मिल कर के अच्छा लग रहा है।
शाबाश।
भाईजान कुछ ज़्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी।
आज से हम ट्राई करेंगे क्योंकि आप लोगों के एग्ज़ाम बहुत करीब आ चुके हैं। मुझे बहुत सारे मेल्स आ रहे थे और पर्सनल मैसेजेस आ रहे थे कि सर आप वीडियो को ज़रूर शूट करिए, तो लीजिए हम हाजिर हैं और आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं क्योंकि आपका अगले महीने ही एग्ज़ाम है, तो इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं हम उसे देखने वाले हैं। और हम देखेंगे क्या, हम देखेंगे MSc second semester के एंड MSc फोर्थ semester के। पहले हम देखने वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, यानी कि जो एग्ज़ाम्स में आ सकते हैं या जो हम एक टर्म का यूज कर सकते हैं expected क्वेश्चंस, राइट। तो चलिए शुरू करते हैं। ये जो वीडियो पूरा है ये हमारा MSc second semester 2023 expected questions हैं, राइट। तो जो भी स्टूडेंट्स हैं जो MSc second semester में हैं और एग्ज़ाम उनके आने वाले हैं 2023 में हैं, तो इस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम देखेंगे expected questions, कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं जो आ सकते हैं, और हम क्या करेंगे सब्जेक्ट्स के हिसाब से देखेंगे, ठीक है। तो हमने आज का जो हमारा कोर्स टाइटल लिया है या हम कह सकते हैं सब्जेक्ट है, उसका नाम है Genetics and Cytogenetics, राइट। तो जिनका भी Genetics and Cytogenetics पेपर है, चाहे वो किसी भी यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हों, तो वो इस वीडियो को पूरा फॉलो कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमने क्या करना है, हमने सारे क्वेश्चंस को देखना है, क्योंकि कुछ जो कॉलेजेस हैं या यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके क्वेश्चंस कैसे आते हैं। एक तो 2 मार्क्स के पूछे जाते हैं, राइट, 4 मार्क्स से पूछे जाते हैं एंड 10 मार्क्स से पूछे जाते हैं, और एम सी क्यूज होते हैं 1 मार्क्स के, ये पूछे जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे हम एम लिख देते हैं मार्क्स, बट कई बार क्या होता है ये पैटर्न नहीं रहता है। तो यहाँ पे जो हमने क्वेश्चन बताया आपको, वो क्वेश्चंस आपको इसी के हिसाब से तैयार करने हैं, यानी कि आपको 2 से लेकर के 10 मार्क्स के बीच का तैयार करना है इसे, ठीक है, इसे ध्यान में रखना है। आगे चलते हैं, सबसे पहला जो क्वेश्चन आपको प्रिपेयर करना है, ठीक है, सबसे पहला क्वेश्चन जो आ सकता है एग्जाम में इस बार, वो हमारा है म्यूटेशन, राइट। पहला जो क्वेश्चन है वो क्या है, म्यूटेशन है। म्यूटेशन के बारे में जितनी भी चीज़ें हैं, राइट, और जैसे कि उसका डेफिनेशन हो गया, उसके टाइप्स हो गए, और पॉइंट म्यूटेशन हो गया, और जो भी चीज़ें हैं वो सारा कुछ आपको देखना है सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है। यानी कि म्यूटेशन का जो भी आपका पोर्शन दिया होगा सिलेबस में उसे पूरा कंप्लीटली पढ़ना है। तो ये हमारा पहला क्वेश्चन जो म्यूटेशन होगा इसे ज़रूर करना है। दूसरा क्वेश्चन जो आता है हमारा वो है कॉन्सेप्ट ऑफ जीन मैपिंग। तो जीन मैपिंग का को जो कॉन्सेप्ट है वो हमें बिल्कुल ही स्किप नहीं करना है, पढ़ना है, ठीक है।
तो दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन क्या है? तीसरा क्वेश्चन हमें पढ़ना है कैंसर के बारे में, ठीक है। तो ये जो कैंसर है, कैंसर के बारे में सिर्फ ये नहीं पढ़ लिया हमने, डेफिनेशन पढ़ लिया छोड़ दिया, नहीं, कैंसर के बारे में हम जितना भी है, ठीक है, तो ऑल पार्ट्स हमको देखना है कैंसर का, जितना भी इसका पोर्शन है, पार्ट्स है, राइट, इसका टाइप्स हो गया, उसके एग्जाम्पल्स हो गए, डेफिनेशन हो गया, और एक सारा कुछ देखना है कैंसर के बारे में, तब जा कर के आपका ये पोर्शन कंप्लीट होगा, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन आता है वो भी कुछ इसी से रिलेटेड है, जिसका नाम है क्रोनिक मिलॉइड ल्यूकेमिया, जिसे शॉर्ट में सी एम एल कहा जाता है, ठीक है, क्रोनिक मिलॉइड ल्यूकेमिया। तो इसे क्या करना है, बिल्कुल ही पढ़ना है, इसकी बिल्कुल नहीं करना है। अगला जो क्वेश्चन आता है, तो ये दोनों क्वेश्चन जो हैं आज से दो साल पहले पूछे गए थे। नाम क्या है? रेटिनोब्लास्टोमा, जिसे हम शॉर्ट में आर बी कहते हैं। तो बिल्कुल इस बार भी आ सकता है, ज़रूर पढ़िएगा। अगला क्वेश्चन जो आता है बहुत इंटरेस्टिंग जो टॉपिक है, यानी यहाँ से क्वेश्चन जो आपके बनने हैं, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से बनने हैं। इसका नाम क्या है? मेंडेलिज्म। यहाँ से पढ़ना क्या है, पहले तो मेंडल के जितने भी लॉ हैं, राइट, कैसे लॉ, एक तो मोनोहाइब्रिड के हिसाब से है जिसमें आता है हमारा लॉ ऑफ डोमिनेंस आ गया, और दूसरा क्या आता है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, उसे पढ़ना है। एंड तीसरा जो लॉ है जो कि डाई हाइब्रिड क्रॉस के अंदर आता है, जिसका नाम क्या है, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, तो वो जो है वो दोनों हमें देखना है, ठीक है। लॉ का मतलब क्या है, तीनों लॉ देखने हैं और बिल्कुल कंप्लीटली देखना है, मोनो के हिसाब से, डाई के हिसाब से, मोनो हाइब्रिड के हिसाब से, डाई हाइब्रिड के हिसाब से। इसके अलावा एक्सटेंशंस ऑफ मेंडल, मेंडलिज्म देखना है, क्या क्या उसमें आएगा, हमें एपिस्टेसिस देखना है, प्लियोट्रॉपी भी देखना है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखना है, कंप्लीट डोमिनेंस देखना है, को डोमिनेंस देखना है, और सिकल सेल एनीमिया भी आ जाएगा, मल्टीपल एलील्स आ जाएगा, पेनिट्रेंस देखना है, एक्सप्रेसिटी देखना है। तो ये जो सारा हमने आपको बताया, आप वीडियो को पॉज करके एक एक करके लिख भी सकते हैं। ये सारा कुछ मेंडलिज्म के अंदर और उसके एक्सटेंशंस में आएगा, तो उसे भी पढ़ना है, इसकी बिल्कुल नहीं करना है, राइट। बहुत इंपॉर्टेंट पोर्शन है ये। अगला जो क्वेश्चन आता है वो जीन के बारे में आता है, राइट। तो जीन के बारे में हमें पढ़ना है। जीन क्या, डीएनए का जो एक पार्ट होता है जीन, उसके बारे में हमें पढ़ना है, ठीक है। तो जीन जो है उसका हमें कॉन्सेप्ट पढ़ना है, जीन के जो स्ट्रक्चर्स होंगे उसके पढ़ना है, उसके टाइप्स पढ़ने हैं, एवरीथिंग देखना है, तो तब जाकर के आपका जीन का टॉपिक कंप्लीट होगा। उसके बाद डिसऑर्डर्स पढ़ने हैं। ये डिसऑर्डर्स जो आपने बीएससी में भी और ट्वेल्थ में भी पढ़ा होगा, राइट। तो डिसऑर्डर कैसे पढ़ना है आपको, ऑटोसोमल पढ़ना है एंड क्रोमोसोमल पढ़ना है। ऑटोसोमल में आपको पता है कि सिकल सेल एनीमिया हो गया, राइट। और थैलेसीमिया हो गया, ऐसे करके कुछ एग्जांपल्स आते हैं, उसे ज़रूर पढ़िएगा। दूसरा हमारा क्रोमोसोमल जो है, इसमें पॉलीप्लॉइडी एन्यूप्लॉइडी हो गया हमारा, और हमारे ट्राइसोमी हो गया, मोनोसोमी हो गया, वो सारा कुछ देखना है। Klinefelter syndrome, Down syndrome completely देखना है, कुछ भी पूछा जा सकता है, तो वो आना चाहिए और बहुत ईजी भी है वो। अगर आपने यहाँ तक देख लिया, उसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, नाइन्थ नंबर हमारा इंट्रॉन्स पढ़ना है एंड एक्सॉन्स पढ़ना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, यहाँ से शॉर्ट क्वेश्चन भी बनते हैं, टू मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं एंड फोर मार्क्स से ही पूछा जाता है, ठीक है। तो ये ज़रूर इंट्रॉन्स एंड एक्सॉन के बारे में पढ़ना है, छोड़ना नहीं है उसे। तो यहाँ से नाइन क्वेश्चन स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप लिख भी सकते हैं, इसे बिल्कुल स्किप नहीं करना है, बिल्कुल ही पढ़ना है, राइट। अगला आता है दसवां क्वेश्चन क्या है हमारा, प्लियोट्रॉपी है। मैंने अभी पहले भी कहा था इस पोर्शन में मेंडल वाले पार्ट में पढ़ना है प्लियोट्रॉपी, अलग से मेंशन भी कर दिया है, तो ये प्लियोट्रॉपी ज़रूर पढ़ना है यहाँ से। दूसरा जो यहाँ से पढ़ना है फाइन स्ट्रक्चर ऑफ जीन पढ़ना है, ठीक है, eleven question, fine structure of gene ज़रूर देखना है, सिलेबस में अगर आपके होगा वो। अगला क्वेश्चन जो है डीएनए डैमेज एंड रिपेयर पढ़ना है। कई लोग क्या करते हैं, कुछ स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो क्या करते हैं, सिर्फ डीएनए का डैमेज पढ़ते हैं, रिपेयर नहीं पढ़ते हैं। तो आपको दोनों ही पढ़ना है, डीएनए का डैमेज भी एंड रिपेयर भी। और बहुत सारे नोट्स जो है हमारे Telegram channel में और हमारे WhatsApp Group में अवेलेबल हैं, तो आप लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा दोनों का, आप वहाँ से ज्वाइन हो करके आप जा कर के मैसेज करके ले भी सकते हैं अगर आप नए हैं। और ऑलरेडी अगर आप टेलीग्राम में देखेंगे वहाँ आपको पीडीएफ फॉर्म में मिल ही जाएगा। नोट्स जो होगा वो हमारा इंग्लिश में मिलेगा, ठीक है। अगला थर्टीन क्वेश्चन हमारा क्या है, ट्रांसक्रिप्शंस फैक्टर्स देखना है। तो ट्रांसक्रिप्शन का जो फैक्टर्स है वो देखना है। और यहाँ से एक क्वेश्चन और बनेगा, पोस्ट एंड प्री ट्रांसक्रिप्शन जो होगा वो दोनों आपको देखना है, ठीक है। तो मैंने एक ही लिखा है यहाँ पे, ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर्स लिखा है, बट इससे रिलेटेड दोनों क्वेश्चन जरूर पढ़िएगा। इसके बाद आता है हमारा अगला फोर्टीन नंबर का, जिसका नाम है सेक्स डिटर्मिनेशन। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सेक्स डिटर्मिनेशन आपको कैसे पढ़ना है, आपको इसका डेफिनेशन ओवरव्यू पढ़ लिया आपने, एनिमल्स में कैसे होता है, ड्रोसोफिला में कैसे होता है, राइट, और अदर एनिमल्स में कैसे होता है, लाइक ह्यूमन बीइंग में कैसे होता है, ये सारा कुछ देखना है। और इसी में एक टॉपिक अटैच रहता है हमारा डोजेस कॉम्पेंसेशन का, उसके रिलेटेड नोट्स हमारे चैनल में अवेलेबल हैं, आप देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और हो सके तो मैं ट्राई करूँगा, अगर मुझे याद रहा तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक में डाल दूँगा। तो ये सारा कुछ आपको ओवरव्यू है, देखना है। और एक लास्ट में मैं एक और बात कहना चाहूँगा यहाँ पे मेंशन करके कि ये जो पेपर है ज़रूर ध्यान दीजिएगा। कोर्स टाइटल हमारा Genetics का and cytogenetics, ये जो पेपर है यहाँ से है। अब किसी का अगर Genetics पेपर है तो भी फॉलो कर सकते हैं, किसी का अगर Cytogenetics है तो भी फॉलो कर सकते हैं, राइट। तो ये सारा कुछ आपको देखना है। और बच गया हमारा वन मार्क्स का जो क्वेश्चन है, जिसे हम एम सी क्यूज ऑब्जेक्टिव्स हो गए, फिल इन द ब्लैंक्स में जो आता है, वो हम क्या करेंगे अभी आने वाले एक दो दिन के अंदर हम आपको वो प्रोवाइड करा देंगे वीडियो फॉर्म में, आप देख सकते हैं पेपर के हिसाब से, ठीक है, कि इस पेपर से हमें एक डिस्कस रहेगा, एम सी क्यूज रहेंगे सारे, उसके आंसर रहेंगे, वो आप देख सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं। तो अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करिएगा ताकि हमारे जो भी नए वीडियो आएंगे वो आपको मिल सकें। और जाते जाते कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपके जो भी डाउट्स हों और जिस भी टॉपिक वीडियो चाहते हो, ठीक है। सो तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks out for watching.
क्या बात है सर, क्या बात है सर।